जहां एक और पाकिस्तान से आई सीमा हैदर और सचिन मेडा का प्यार परवान चड़ने की राह पर है और कई लोग सीमा सचिन को जम कर पसंद भी कर रहे हैं वही सचिन के ही शहर ग्रेटा नोडा की रहने वाली एक महिला का वीडियो काफी वायरल हुआ था जिसमें ये महिला सचिन की परसनेलिटी को लेकर अनुचित और अपमान जनक टिपड़ी करती दिखाई दी थी महिला सचिन को लपूसा और जिंगूर कहती हुई नजराइ थी दरसर लिए महिला सीमा हैदर और सचिन की परोसन मितलेश भाटी है सुचिन की इस प्रोवसन भावी जी ने पहले तो बीना कुछ सोचे समझे सचिन पर निपड़ी कर दी लेकिन अब मिथलेश भाटी के मुश्किले बढ़ने वाली है सीमा हैदर के वकील ने मिथलेश भाटी को मानहानी का मुकदमा करने की चेताव नी दी है मितलेश भाटी वही महिला है जिनोंने मीडिया के साथ इंटर्व्यू में सचिन को जिंगूर सा और लप्पू सा कहा और ये वीडियो इतना वारल हुआ कि मितलेश भाटी भी फेमस हो गई लेकिन अब एपी सिंग इंटिपडियों को लेकर मितलेश भाटी के खलाफ कानूनी कारवाई करने की तैयारी कर रहे है सीमा के वकील एपी सिंग ने कहा कि ये टिपड़ी हर पती का अपमान है हमारे जैसे विवित्तापुर देश में तुचा के रंग और शारिरिक विश्रमताओं के आधार पर अपमान बरदाश नहीं किया जाएगा हम महिला के खिलाफ कानूनी कारवाई करने की योजना बना रहे है वही मितलेश भाटी अब अपने लफजों को लेकर खुद ही असहज होती नजर आ रही है वकील के चेताउनी के बाद मितलेश भाटी ने कहा कि मुझे गुस्सा आ गया और ये शब्द मेरे मुँसे निकल गये हमारे आप बोलचाल में ऐसी भाशा का आम तोर पर इस्तिमाल होता है मैंने किसी का आप मान नहीं किया लोग मुझे लपी कहते हैं लेकिन इससे मतलब ये नहीं है कि मैं लपी बन जाओगी इस वक्त हमारे साथ मवजूद हैं मितलेश ये आजकल सोशल मीडिया पर आपकी बहुत चर्चा है ऐसा क्या कह दिया आपने सचीन को इतनी चर्चा हो रही आपकी गुस्सा कायम है या थोड़ी देर का था गुस्सा तो कायम है बागी नीज्ग कभी ज्यादा हो जाता कभी हसी भी आ जाती है तो यह ऐसा क्या कहें दिया दिए कि उन लोगों को भी गुस्सा आने लगा मैंने बोला था क्या है सचिन में लप्पू सा सचिन जींगर सा लड़का बोलनो यहाप आवे ना बोली यह पावे ना और कभी बोलने की कोशिस करे तो सीमा हेदर हाथ पकड़ ले और मुझ पे हाथ रख दे यह प्यार है अब यह सीमा हेदर को का करवा हो गया को विचारी को और किस किस पर केस लगवा होगे मैं तो यह कहूँ हजारों से ज़्यादा आदमियों ने वीडियो बनाई है इस पर करो सुरूबत खैर मितलेश भाटी अब चाहें जो भी कहें लेकिन किसी के रंग रूप पर सारवजनिक तोर पर ऐसी टिपड़ी करना घलत तो है तो ऐसे में अब देखना होगा कि क्या सीमा के वकील इस पर एक्शन लेते हैं या नहीं